प्रदर्शन कारियों पर लाठी चार्ज किया गया पुलिस की लाठी प्रदर्शन कारियों से लेकर अफसर तक पर बरस पणी तो पटना में पुलिस वालों से भारी गलती हो गई जहां पटना सदर के SDM श्रीकांद कुंडलीक खांडे करको उनके ही सिपाही ने लाठी भास दी ये नजारा कवरेच कर रहे पत्रकारों के कैमरे में कैद हो गया हाला कि सिपाही की इस गलती को दूसरे सिपाहीों ने देख लिया और उसे और लाठी मारने से रोका गया बुदवार को भारत बंद के दुरान राजधानी के डाग बंगला चौराहे पर बंद समर्थकों को खुजूम पहुचा हुआ था जहां पर कानून विवस्था को बनाए रखने के लिए आला प्रशासनिक अदिकारी मौके पर उपस्तित थे इस दौरान बंद समर्थकों को अराजध इस्तिती पैदा नहीं करने की बार बार चेतावनी भी दी जा रही थी बंद समर्थकों की तरफ से प्रशासनिक चेतावनी को अनसुना किया जा रहा था इसी दौरान लौ एंड ओर को बरकरार रखने के लिए पुलिस ने लाटी कैनन का इस्तमाल भी किया गया पुलिस दौरा जब लाटी चार्ज किया गया तब बंद समर्थक डाक बंगला चोड़ाहे से एस पी वर्मा रोड की और भागने लगे वहां पटना सदर के SDM डीजे ठेला के पास खड़े थे इस डीजे ठेला को बंद समर्थक ही लेकर आये SDM को लाठी मार दी जब तक SDM कुछ समझ थे तब तक सिपाई SDM को लाठी लगा चुगा था हाला कि इसके बाद तुरंत उस सिपाई के दूसरे साथ ही उसे किनारे लेकर गए और समझाने लगे SCST आरक्षन को लेकर भारत बंद का सबसे ज़्यादा असर बिहार में देखने को मिला प्रदर्शनकारियों को रोकने के लिए राज्ये के कैई जिलों में पुलिस को बल प्रयोक करना पड़ा राजधानी पटना में भारत बंद के दौरान जोरदार हंगामा देखने को मिल यहां प्रदर्शनकारी सुप्रिम कोट आरक्षन विरोधी फैसले वापस लोका नारा लगा रहे थे खबरों में रहना है अपडेट तो देखते रहे हैं फोर साइट्स टीवी